आज मैं एक नया तरीका लाई हूँ पापड़ बनाने का। 1 Cup से आप 200 पापड़ तक बना सकते हो और बिल्कुल मार्केट जैसे बनेंगे आपके पापड़। बिल्कुल आसान तरीका, ये एक नया तरीका मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो प्लीज़, मैंने ऑलरेडी 2 वीडियो शेयर कर रखे हैं पापड़ के, उनके भी आपको लिंक मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। उन्हें भी आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है।
चलिए ना,
अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए।
देखिए कितनी अच्छी।
तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। यहाँ पे मैंने ले लिया है 1 Cup साबूदाना। आप चाहे तो बड़े साबूदाना या छोटा साबूदाना कोई भी आप यूज़ कर सकते हो। इसे आपको अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है 3 से 4 पानी से और इन्हें आपको भिगो के रख देना है 4 से 5 घंटे के लिए। तो चलिए इसे मैं रख देती हूँ 4 से 5 घंटे के लिए। आप चाहे तो ये वाला प्रोसेस नाइट को भी करके रख सकते हो। तो इसे 4 से 5 घंटे तक रख देते हैं। तो चलिए मिलते हैं 4 से 5 घंटे के बाद। तो चलिए चेक करते हैं, 4 से 5 घंटे हो चुके हैं साबूदाने को भीगते हुए और साबूदाना अच्छी तरीके से फूल चुके हैं। तो इनका पानी में थोड़ा सा नितार लेती हूँ। तो चलिए फ्रेंड, इनका पानी में अलग कर लेती हूँ और इन्हें मैं थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी। चाहे तो आप ऐसे भी पापड़ बना सकते हो, अगर छोटे साबूदाने हो आपके पास तो उनसे आप ऐसे भी पापड़ बना सकते हो। तो मैं इन्हें थोड़ा सा ग्राइंड कर लूँगी। आप चाहे तो इसका पेस्ट भी बना सकते हो या चाहे तो थोड़ा सा साबूदाना आप कोर्स भी रख सकते हो। तो चलिए इसे ग्राइंड कर लेते हैं हम। यहाँ पे मैंने ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए मैंने इतना अच्छा ग्राइंड किया है। थोड़ा-थोड़ा मैंने इसमें कोर्स भी रखा है ताकि साबूदाना हमारे थोड़े से नज़र आ सके पापड़ में। तो यहाँ पे मैं 1 Cup के लिए 7 Cup का पानी यूज़ करूँगी टोटल। अगर आपने 1 Cup साबूदाना लिया हो तो आप यहाँ पे 7 Cup पानी यूज़ कर सकते हो। जो मैंने साबूदाने का पेस्ट बनाया था उसे मैं ऐड कर दूँगी और सारी गुठलियाँ निकाल लूँगी। सारा कुछ प्रोसेस करने के बाद ही मैं इसे गैस की स्टोव पे रखूँगी और इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए पका लूँगी तब तक कि हमारा पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा ना हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है साबूदाने में। तो ऐसे ही आपको पकाते रहना है, 10 से 12 मिनट आपको पकाना है। इसे आपको चलाते हुए पकाते रहना, नहीं तो साबूदाना नीचे लग सकता है। ये देखिए फ्रेंड, अच्छी तरीके से यहाँ पे पक चुका है और थोड़ा सा ही हमें पकाना है यहाँ पर। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारे साबूदाना पक चुके हैं। ये वाले स्टेज पे हम यूज़ करेंगे स्वाद के अनुसार नमक और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी 2 चम्मच के करीब जीरा। आप चाहे तो यहाँ पे ब्लैक पेपर भी यूज़ कर सकते हो या आप चाहे तो चिली फ्लेक्स भी यूज़ कर सकते हो, पर साबूदाने में प्लेन जो होता है फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इसे मैं पका लूँगी 1 से 2 मिनट के करीब।
अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। जब भी आप पापड़ बनाएं तो नमक का ज़्यादा यूज़ ना करें, नहीं तो हमारे पापड़ अच्छे नहीं लगते खाने में। और जब भी साबूदाने के पापड़ बनाएं तो बहुत ज़्यादा पतली इसकी लेयर ना आप डालें, नहीं तो क्या होगा, साबूदाना अच्छी तरीके से नहीं निकल पाएगा। यहाँ पे मैंने एक पेपर शीट ले ली है। यहाँ पे मैं बहुत ही यूनिक तरीका आपको बताऊंगी पापड़ डालने का। जो हमारे पास बैंगल तो सबके घर में होती ही है, ऐसे आपको रख लेना है बैंगल। थोड़ा सा पहले शीट के ऊपर ऑयल आपको अप्लाई कर लेना है। तीन या चार आपको बैंगल ऐसे रख लेनी है, जितना अच्छी तरीके से सेट हो पाती है। और आपको यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा जो साबूदाने का मिक्सचर लेके है ऐसे ही आपको डाल देना है। इससे क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा मार्केट स्टाइल हमारे परफेक्ट पापड़ बनेंगे। और बिल्कुल भी आपको पतला नहीं डालना है ये वाला, ये बात का आपको ख्याल रखना है। जब भी आप कोई भी प्लास्टिक शीट भी लो उसके ऊपर आपको ऑयल अप्लाई करना ज़रूरी है। और ये साबूदाने के पापड़ आप बिल्कुल भी कॉटन के क्लॉथ के ऊपर या कोई भी क्लॉथ के ऊपर ना डालें, नहीं तो वो बिल्कुल भी नहीं रिमूव हो गए। ये बात का आपको ख्याल रखना है। तो चलिए सारे ही साबूदाना हम ऐसे ही डाल देती हूँ। कोई भी आप प्लास्टिक की थैली ले सकते हो, जो कोई भी आपके पास अगर प्लास्टिक का हो तो उसी का आप यूज़ कीजिए, उसमें बहुत अच्छे से साबूदाने के पापड़ बन जाएंगे। तो आपको ऐसे ही सारे पापड़ डाल देने हैं बैंगल में। और जब हमारे पापड़ थोड़े से ड्राई हो जाए तो सारे बैंगल आपको धीरे से हटा देने हैं। बिल्कुल भी आपको ऐसे नहीं छोड़ना है बैंगल, नहीं तो बाद में बैंगल बिल्कुल भी रिमूव नहीं होगा। तो ये बात का ज़रूर आप ख्याल रखिए। देखिए मैंने सारे ही बैंगल यहाँ पे हटा दिए हैं। तो हमारे पापड़ भी यहाँ पे रेडी हो चुके हैं, सूख के सात से आठ घंटे में पापड़ रेडी हो गए थे। तो चलिए यहाँ पे मैं फ्राई भी कर लेती हूँ पापड़। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही अच्छे और पतले वाले पापड़ बने थे। इसे आप स्टोर करके रख सकते हो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में। तो हमारे पापड़ देखिए, चलिए इसे टेस्टिंग भी कर लेते हैं कि हमारे पापड़ कुरकुरे बने हैं कि नहीं। ये देखिए फ्रेंड, आप चेक कर सकते हो। अगर वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आया तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए।